नमस्कार वन इंडिया में आपका स्पागत है मैं हुआ जै भारत में इसी साल टी-20 वर्ल्ड कप का आयोजन होना है टी-20 वर्ल्ड कप में कईयों की माने तो भारतिय टीम काफी फेवरेट है लेकिन टीम इंडिया के कपतान विराट कोहली को ऐसा बिलकुल नहीं लगता विराट कोहली ने टी-20 वर्ल्ड कप के मदेनजर एक ऐसा बयान दिया है जिसने हर किसी को चौका दिया विराट कोली ने कहा कि भारत में होने वाले T20 वर्ल कप को जीतने के लिए इंगलेंड की टीम फेवरिट है दरसल टीम इंडिया और इंगलेंड के बीच पांच मैचों की T20 सिरीज का अगास 12 मार्च से एहमदाबाद में होने जा रहा है इस T20 सिरीज से पहले प्रेस कांफरेंज में विराट कोली ने बताया कि इंगलेंड की टीम इस वक्त T20 में काफी खतरनाक है विराट कोली ने कहा मुझे नहीं लगता है कि भारत T20 वर्ल कप के लिए फेवरिट है मेरे हिसाब से इंगलैंड की टीम ऐसी होगी जिने हराना काफी मुश्किल होगा वो इस वक्त नमबर वन टीम है और पूरा फोकस उन पर ही रहेगा अन्य सभी टीमें इस बात पर निर्भर करेंगी कि उनका स्ट्रेंथ कैसा रहता है जो मैं कह रहा हूँ उससे अन्य टीमें भी सहमत होंगी इंगलैंड की टीम वर्ल्ल कप जीतने के लिए फेवरिट है बेरहाल टीम इंडिया और इंगलैंड के बीच खेली जाने वाली T20 सिरिस की बात करें तो पहला मैच 12 मार्च दूसरा 14 मार्च, तीसरा 16, चौथा 18 और आखरी T20 मैच 20 मार्च को खेला जाएगा सभी मैच एहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेले जाएंगे इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया के साथ